समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत शाला प्रबंधन समिति के खातों में ऑनलाइन बजट दिया गया है, जिसका व्यय भी ऑनलाइन ही किया जाना है और इसके लिए प्रत्येक शाला को यूजर आईडी पासवर्ड अलॉट किए गए हैं। अब शालाओं में कुल कितना बजट मिला है और इसमें से कितनी राशि व्यय करना है, बहुत सारे शिक्षक साथियों का प्रश्न आ रहा था। तो आज हम देखेंगे कि इसमें कुल कितना बजट मिला है और इसमें से कुल कितनी राशि हम व्यय कर सकते हैं। तो आपकी शाला में बजट चेक करने के लिए सबसे पहले तो आपको digiGOV पोर्टल पर मेकर के यूजर आईडी पासवर्ड से लॉगिन कर लेना है। जब हम लॉगिन करेंगे तो सबसे पहले आप इसमें देख सकते हैं बजट अलोकेटेड लिखा हुआ है, जिसमें कुल राशि आप नीचे देख सकते हैं। वहीं सेकंड बॉक्स में आप देखेंगे कि फंड्स अलोकेटेड लिखा हुआ है और इसमें कुछ कम राशि लिखी हुई है। तो आखिर ऐसा क्यों? तो इसमें बता दें कि आपकी शाला में पूरे वित्तीय वर्ष में जो राशि अलॉट की गई है वो यहाँ पर प्रदर्शित होगी। सेकंड, इसमें आप देखेंगे कि कुछ कम राशि है, तो आखिर कम क्यों? तो इसमें बता दें कि यहाँ पर जो बजट आप देख रहे हैं वो सभी मदों का है। जैसे इसमें आकस्मिक निधि भी है, इसमें सेफ्टी फंड की भी राशि है, इसमें यूथ इको क्लब की भी राशि है। तो इस प्रकार से यदि प्राथमिक या माध्यमिक स्तर की हम बात करें या एक से आठ तक की शालाओं की हम बात करें तो इसमें विभिन्न मदों की राशि है, लगभग तीन से चार मद आप इसमें देख सकते हैं। वहीं कुछ शालाओं में आत्मरक्षा मद की भी राशि इसमें मिली हुई है। तो इस प्रकार से इसमें कुल बजट जो है वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। अब बजट किस मद में कितना प्राप्त हुआ है इसे कैसे देखें, तो इसे आप माय मॉड्यूल पर क्लिक करके देख सकते हैं, जहां से हम बिल बनाते हैं। जैसे इसके लिए मैनेज फंड डिसबर्समेंट का जो ऑप्शन होता है, इस पर क्लिक करने के बाद में फर्स्ट जो ऑप्शन आता है फंड डिसबर्समेंट का, इस पर क्लिक करके जब हम बिल बनाते हैं तो इसमें एक्टिविटी वाला जो ऑप्शन है यहाँ से हम फंड चेक कर सकते हैं। इसके लिए जैसे ही हम सर्च आइकॉन पर क्लिक करेंगे तो समग्र शिक्षा लिखा हुआ आएगा। फिर से हमें क्लिक करना है तो जो प्लस का आइकॉन है इस पर आपको क्लिक करते चलना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मद ओपन होते रहते हैं, जो हेड हैं वो ओपन होते रहते हैं। तो यहाँ से आप चेक कर लें कि आपकी शाला में किस मद में कितनी राशि है। जैसे आकस्मिक निधि की बात करें तो कंपोजिट स्कूल ग्रांट, इस पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं। जैसे हमने क्लिक किया और ओके कर देंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपकी शाला में कुल कितनी राशि अलॉट हुई है वो आ जाएगी। तो जैसे संबंधित शाला है यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये आई हुई है। अब जो आकस्मिक निधि है इसका पचहत्तर परसेंट आप फरवरी लास्ट तक खर्च कर सकते हैं। पूरी राशि इसमें खर्च अभी नहीं होगी। यदि हंड्रेड परसेंट राशि खर्च करना है तो मार्च माह में आप हंड्रेड परसेंट राशि खर्च कर सकते हैं। जैसे पच्चीस हज़ार रुपये की हम बात करें तो इसका पचहत्तर परसेंट अठारह हज़ार सात सौ पचास रुपये होगा। तो फरवरी लास्ट तक आप अठारह हज़ार सात सौ पचास रुपये व्यय कर सकते हैं। इसी प्रकार इसमें हम दूसरे हेड की बात करें, जैसे हम सर्च आइकॉन पर क्लिक करेंगे और इसमें अन्न और जो मद हैं उन्हें भी हम देख लेते हैं। जैसे इसमें हम यूथ इको क्लब की बात करते हैं तो इसमें कितनी राशि मिली है वो आप यहाँ पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं। जैसे हमने क्लिक किया, ओके किया, तो आप देख पाएंगे कि यहाँ इन पाँच हज़ार रुपये में से केवल 50% आप फरवरी एंड तक खर्च कर पाएंगे, अर्थात दो हज़ार पाँच सौ रुपये आप इसमें खर्च कर पाएंगे। इसी प्रकार हम देखें तो सेफ्टी के लिए, सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के लिए भी जो अमाउंट है वो दिया जाता है, तो इसे भी आप चेक कर सकते हैं। जैसे इनोवेशन प्रोजेक्ट इसमें आपको मिल जाएगा। जैसे हम क्लिक करते हैं इनोवेशन प्रोजेक्ट और इसमें आप देखेंगे कि fund for safety and security, तो इस पर जैसे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, तो आपको यहाँ पर आपकी साल में कितना बजट अलॉट हुआ है वो चेक कर सकते हैं। जैसे इसके लिए दो हज़ार रुपये अलॉट हुए हैं तो इसमें पचास प्रतिशत आप खर्च कर पाएंगे, अर्थात एक हज़ार रुपये फरवरी एंड तक आप खर्च कर पाएंगे और शेष जो राशि है आप मार्च माह में व्यय कर पाएंगे। तो इस प्रकार से हम देखें तो होम पेज पर जो राशि प्रदर्शित हो रही है इसमें सेकंड जो बॉक्स दिया गया है फंड अलोकेटेड का, तो इसमें जो राशि प्रदर्शित हो रही है इतनी राशि आप फरवरी माह में व्यय कर सकते हैं। साथ ही यदि इसमें हम आगे देखें तो एक्सपेंडिचर इन प्रोग्रेस, यहाँ पर जो राशि दिखाई देगी इसका तात्पर्य है कि आपने बिल लगा दिया है लेकिन अभी सक्सेस पेमेंट नहीं हुआ है, तो यहाँ पर राशि शो हो रही है। जब पेमेंट सक्सेस हो जाएगा तो राशि फर्स्ट इसके आगे वाला जो ग्रीन बॉक्स है यहाँ पर आ जाएगी एक्सपेंडिचर टिल डेट, तो यहाँ पर जो राशि प्रदर्शित होगी अर्थात वो राशि आपने व्यय कर चुका है। अभी यहाँ पर जो राशि प्रदर्शित हो रही है वो प्रोग्रेस में है, अभी इसका पेमेंट सक्सेस नहीं हुआ है अर्थात वेंडर्स के खाते में नहीं आया है। तो यहाँ पर जो पहला बॉक्स है वो टोटल हमारी शाला में जो बजट अलॉट हुआ है उसके लिए राशि प्रदर्शित होती है। सेकंड बॉक्स में वर्तमान में हम जितनी राशि व्यय कर सकते हैं उसके लिए राशि प्रदर्शित होगी। थर्ड बॉक्स में जो राशि हम व्यय कर चुके हैं वो प्रदर्शित होगी और फोर्थ बॉक्स में वो राशि प्रदर्शित होगी जिसका हमने बिल लगा दिया है लेकिन अभी वेंडर्स के खाते में वो राशि पहुंची नहीं है। तो इस प्रकार से हम समान रूप से बात करें तो यहाँ पर बजट प्रदर्शित होता है और इसके आधार पर आपको अपनी शाला का जो व्यय है वो ऑनलाइन करना होगा। और यदि सरसरी तौर पर हम देखें तो आकस्मिक निधि का पचहत्तर प्रतिशत हम खर्च कर सकते हैं। जैसे संबंधित साल की हम बात करें तो आकस्मिक निधि पच्चीस हज़ार रुपये आई थी और इसका पचहत्तर परसेंट अठारह हज़ार सात सौ पचास रुपये होगा, तो अठारह हज़ार सात सौ पचास रुपये प्लस सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का जो है एक हज़ार रुपये, उन्नीस हज़ार सात सौ पचास रुपये और इसके बाद में यूथ एंड इको क्लब का दो हज़ार पाँच सौ रुपये। तो इस प्रकार से यदि तीनों को हम टोटल करें तो बाईस हज़ार दो सौ पचास रुपये हमारे लिए फंड आ गया है और इसे हम व्यय कर सकते हैं। आपकी शाला में दर संख्या के आधार पर जो फंड है वो आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि जो फंड है वो दर संख्या के आधार पर शालाओं को दिया जाता है। अब जैसे समान रूप से हम बात करें तो तीस तक की यदि दर संख्या है तो उसमें कम बजट आएगा, तीस से अधिक दर संख्या है तो कुछ अधिक बजट आएगा। तो इस प्रकार से इसका जो पत्र है वो राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा पूर्व में जारी किया गया था और इस संबंध में एक वीडियो भी चैनल में बनाया गया है जिसे आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही इस वीडियो की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। साथ ही इसमें बता दें कि इसमें विड्रॉल कैसे करना है, बिल कैसे बनाना है, वेंडर कैसे बनाना है, लॉगिन कैसे करना है, वेरीफाई और अप्रूव कैसे करना है, इससे संबंधित सारे वीडियो चैनल में अपलोड किए जा चुके हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यदि आपको कहीं भी बिल बनाने में समस्या आए तो एक बार आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। ये थी शालाओं में प्राप्त ऑनलाइन बजट के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।